नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Natural Life में। दोस्तों ये है मेरा बेटा मानवीर और ये अक्सर इस तरह के स्टंट करता रहता है जिसके वजह से उसकी सारी नई पैंट भी इस तरह से घुटनों में ही फट जाती है। अगर आपके बच्चे भी ऐसा ही करते हैं तो जानिए मैं ऐसे क्या जुगाड़ करती हूँ कि उसकी फटी हुई पैंट को भी मैं नया बना लेती हूँ। अब ये देखिए, ये दोनों पैंटों में इस तरह से घुटनों पर ही कट गया है, फट गया है। तो हमें क्या करना है कि ये सबसे पहले एक आइडिया मैं आपको दे रही हूँ, तो इसे हमें उल्टा करना है। ये जो लेग है उसका पैंट का, उसे मैंने उल्टा कर लिया है और इस तरह से इसे पकड़कर मैं यहाँ पर सिलाई कर लूँगी। तो ये देखिए यहाँ पर जो फटा हुआ था वो अंदर की तरफ चला गया है। तो अगर इस तरह से एक साइड पे दिखेगा तो अच्छा नहीं लगेगा, पर ये एकदम पैटर्न की तरह दिख रहा है। तो मैं क्या करूँगी कि इसके सेकंड साइड में जो दूसरा लेग है उसमें भी इसी तरह से मैं सिलाई करके सेम ऐसे ही पैटर्न बना लूँगी। तो ये दोनों साइड से देखिए मैंने सिल लिया है। तो अब ये एक डिज़ाइन की तरह बन गया है और जो फटा हुआ था वो भी छिप गया है। तो एक तो बहुत ही आसान सा तरीका यही है कि आप इस तरह से दोनों साइड कर लीजिए। अब नेक्स्ट आइडिया मैं आपको दे रही हूँ। तो देखिए यहाँ पर जो फटा हुआ हिस्सा है उसके ऊपर मैं एक और पुरानी जीन्स का इस तरह का एक पीस लूँगी, फैब्रिक लूँगी और आप इसे जो चाहे वो शेप दे सकते हैं। मैं यहाँ पर इसे ट्रायंगल शेप दे रही हूँ। जो फटा हुआ एरिया हमें छिपाना है और जितना कि पेज हमारा अच्छा लगेगा उस हिसाब से हमें ये ट्रायंगल पीस एक कट कर लेना है। अब जो फटा हुआ एरिया था उसके ऊपर मैंने ये ट्रायंगल को रख लिया है और जो कटा हुआ हिस्सा था उसे छुपा लिया है। अब मैं एक पिन की हेल्प से यहाँ पर उसे सेट कर लूँगी ताकि ये हिले नहीं। उसके बाद मैं यहाँ पर रजाई के जो धागे आते हैं मोटे वाले, ये उसे लूँगी और यहाँ पर मैं नीडल और थ्रेड की हेल्प से यहाँ पर इस तरह से टाँके लगा लूँगी। यहाँ पर मैंने कोई स्पेशल टाँके नहीं लिए हैं, आपको भी जैसे आता है उस तरह से सिंपली आपको टाँके लेना है। और अगर हम चाहें तो भी यहाँ पर हम सिलाई मशीन से नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पर सिलाई मशीन जाएगी ही नहीं। तो ये देखिए, ये पूरे रेक्टेंगल में मैंने इस तरह से टाँके लगा लिए हैं। तो ये एक डिज़ाइन की तरह बन गया है। आप चाहें तो इसे सेकंड साइड भी बना सकते हैं या फिर इस तरह का कोई भी बटन है या फिर जो रेडीमेड टेटू आते हैं इस तरह के फैब्रिक में अटैच करने के वो हैं, तो आप उसे यहाँ पर अटैच कर सकते हैं। अब एक और आइडिया मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ। इस तरह की जो हमारी लेगिंग होती हैं वो पड़े पड़े ही इसकी elastic ख़राब हो जाती है।
तो इसमें भी आप बिना मेहनत किए बहुत ही आसानी से नई elastic ऐड कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है कि यहाँ पर अंदर की साइड एक छोटा सा कट लगाना है, जहाँ से आपको अंदर की elastic दिख जाएगी, लेकिन ये पूरी सिलाई की हुई है, वो निकलती नहीं है, बाहर निकल नहीं सकेगी। तो आपको अपने मेज़रमेंट से एक और elastic लेनी है जो कि यहाँ पर अंदर ऐड हो जाए उस साइज़ की। मैंने हाफ इंच की ली है। अब यहाँ पर देखिए सेफ्टी पिन की मदद से मैं elastic को यहाँ पर इंसर्ट कर लूँगी। तो ये elastic मैंने यहाँ पर डाल दी है। अब यहाँ पर मैं स्टिच कर लूँगी तो ये इजीली इसके अंदर elastic सेट हो गई। और elastic आपकी जो भी कमर है उससे आपको फोर इंच कम लेनी है, तो बहुत ही अच्छे से आपको फिट हो जाएगी। तो देखिए ये जो वेस्ट हो चुकी थी वो लेंगिस मेरी फिर से अच्छी काम की हो गई। और इसी तरह से इस तरह की जो जेंगिस आती हैं, पैंट आती हैं, उसके अंदर भी elastic होती है बड़ी साइज़ की, वहाँ पर भी आप इजीली इसे ओपन करके बड़ी सी elastic नई भी डाल सकते हैं। और उसी elastic को आप थोड़ा सा बाहर की साइड खींच के उसे एक्स्ट्रा सिलाई लगाकर एक्स्ट्रा कट कर सकते हैं, तो भी ये अच्छे से फिट हो जाती है। ये जो Video है ना फ्रेंड्स, उसे मैं संडे के दिन शूट कर रही हूँ। जो भी मेरे पेंडिंग पड़े हुए काम थे उसे मैं आज निपटा रही हूँ, तो वही मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये एक बेडशीट मैंने खुद ही बनाई थी। यहाँ पर मैंने क्या किया था, जो हमारी कॉटन की अच्छी कुर्तियाँ होती हैं जिसे अब हम नहीं पहनते हैं, उसमें से इस तरह के बड़े-बड़े स्क्वायर पीस मैंने कट किए और इस तरह से इन सभी को अटैच करके एक बेडशीट बनाई है। इसका Video मैंने टॉप थ्री वर्ड में अपलोड किया हुआ है, आप देखना चाहें तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप चेक कर सकते हैं। इसके अलावा ये देखिए मेरी एक और बेडशीट है, अच्छी खासी नई बेडशीट है, लेकिन दोनों साइड से ये टक करने में मुझे कम पड़ रही है। तो मैं एक पुरानी बेडशीट से कुछ हिस्से को कट किया है इस तरह से, और देखिए मैं यहाँ पर इसे सिलाई करके अटैच कर लूँगी ताकि ये टक करने के लिए मुझे एक्स्ट्रा मिल जाए। तो ये बेडशीट अगर हम अच्छे से टक करेंगे ना तो ये एकदम से निकल नहीं आती है, इसमें सरवटें नहीं पड़ती हैं, बहुत ही अच्छे से ये फिक्स रहती है। तो देखिए मैंने दोनों साइड के लिए इस तरह से फैब्रिक कट किया है और यहाँ पर सिलाई करके मैं इसे अटैच कर लूँगी। तो देखिए ये मैंने दोनों साइड एक्स्ट्रा फैब्रिक को ज्वाइंट कर लिया है। अब इसे मैं यहाँ पर इस तरह से टक करने के लिए यूज़ करूँगी तो ये बहुत ही अच्छे से इसके अंदर चला जाएगा, बाहर बिल्कुल भी नहीं दिखेगा और बेडशीट जो है उसकी फिनिशिंग भी अच्छी आएगी। अंदर फैब्रिक ज़्यादा होगा तो ये बाहर नहीं निकलती है, इसमें सरवटें नहीं पड़ती हैं और हमारा बेड जो होता है वो अच्छे से पूरा दिन सेट रहता है।
ये एक कॉमन आइडिया है, शायद आप भी करते ही होंगे, लेकिन मैं अपने सारी बेडशीट में ज़्यादातर इस तरह से एक्स्ट्रा फैब्रिक जॉइंट कर ही लेती हूँ। अब देखिए मैंने यहाँ पर कलरफुल पिल्लो लगाए हैं और इसका लुक बहुत ही सुंदर आ रहा है और ये मानवीर आकर यहाँ पर बैठ भी गया। अब बच्चे चाहे इसके ऊपर कितना भी उछल कूद कर ले, लेकिन ये ख़राब नहीं होती है। सो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप आज की जो भी टिप मैंने आपसे शेयर की है वो आपके लिए यूज़फुल होगी और आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लेना। ऐसे और वीडियो के साथ हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय भारत।